Hello guys, welcome to Forex Salary channel और इस वीडियो में आपका स्वागत है। यहाँ पर हम weekly forecast करेंगे टॉप टेन पेयर्स का, और इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि और कोई पेयर जो यहाँ पर कवर नहीं है, हमारा मंडे वेबिनार रहेगा लाइव नाइन पी एम, आप फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ, आप वहाँ पर उसको रजिस्टर कर सकते हैं और जूम लिंक ज्वाइन कर सकते हैं। आपके और कोई क्वेश्चन हो या और कोई पेयर को आप एनालाइज करना चाहते हैं तो वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम सबसे पहले चेक करेंगे कि कौन कौन सी न्यूज़ हैं जो नेक्स्ट वीक आने वाली हैं, कौन सी करेंसी स्ट्रेंथ में चल रही है, वीक चल रही है, और क्या एनालिसिस हमारे टॉप टेन पेयर के रहेंगे और कौन सा पेयर हमारे लिए बेस्ट रहेगा ट्रेड करने के लिए। तो सबसे पहले हम चलते हैं इकोनॉमिक कैलेंडर में। तो आप यहाँ पर जा सकते हैं मेरी website forex salary connect dot com और यहाँ पर forex कैलेंडर सेक्शन में जाते हैं तो यहाँ पर आने वाले हफ्ते में जो भी न्यूज़ है आप यहाँ पर देख सकते हैं। पिछले काफ़ी हफ्ते से काफ़ी न्यूज़ आ रही थी। इस हफ्ते अगर आप देखेंगे तो मंडे जापानीज येन के ऊपर मॉनेटरी पॉलिसी की मीटिंग है। आपने देखा लास्ट वीक जापान ने अपने इंटरेस्ट रेट को जो दस साल से उन्होंने कभी भी उसको नहीं बढ़ाया, माइनस टेन में निगेटिव में था, उसको पॉजिटिव में लेके आए पॉइंट टेन कैटेगरी में, पॉइंट ट्वेंटी पॉइंट्स उसको इंक्रीज किया है, जो कि बहुत बड़ा मूव है। और यहाँ पर जो मॉनेटरी पॉलिसी की मीटिंग है, क्या वो अब आगे के लिए देखते हैं, इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट रहेगा जापानीज येन के लिए। अभी जापानीज येन में थोड़ी स्ट्रेंथ आना शुरू हुआ है और डेफिनेटली आप इसका इंपैक्ट यहाँ पर देखेंगे। बाकी अगर आप यहाँ पर न्यूज़ देखें तो थर्सडे अगर आप देखें तो जीडीपी के नंबर हैं जो कि क्वार्टरली नंबर आते हैं और जो काफ़ी मैटर करते हैं यूएसडी के लिए। अगर ये नंबर स्ट्रॉन्ग आते हैं यूएसडी स्ट्रेंथ में जा सकता है और यूएसडी अभी स्ट्रेंथ में फिलहाल चल रहा है। बाकी न्यूज़ अगर देखें तो फ्राइडे को पीसी प्राइस कोर इंडेक्स ये इंपॉर्टेंट रहेगी और फिर नाइन पीएम अगर आप देखेंगे इंडियन टाइम के हिसाब से तो फेड के जो चेयर पावल स्पीच, उनकी स्पीच है उसका काफ़ी इंपैक्ट रहेगा। तो ये मेन न्यूज़ है जो आपको माइंड में रखनी है जब आप नेक्स्ट वीक के लिए अपने ट्रेड्स को प्लान करें। अब चलिए करेंसी स्ट्रेंथ में। करेंसी स्ट्रेंथ में देखें गाइस तो आप देखेंगे गोल्ड यूएसडी दोनों ही अपनी स्ट्रेंथ यहाँ पर बनाए हुए हैं। यूएसडी पूरी तरीके से स्ट्रेंथ में है, गोल्ड में भी अभी स्ट्रेंथ है, ऑल टाइम हाई रहा है और अभी एक रेंज के अंदर अभी हम यहाँ पर चल रहे हैं। तो देखेंगे कि आने वाले हफ्ते में हमें इसमें क्या सेटअप मिल सकते हैं। इसके अलावा अगर आप देखें जापानीज येन इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया, स्ट्रेंथ यहाँ पर है। अभी एनजीडी और जीबीपी में आपको वीकनेस मिल रही है, यूरो साइडवे चल रहा है और स्विस फ्रैंक में भी वीकनेस है। अब इसके बेस पे हम देखते हैं हमें क्या क्या सेटअप नेक्स्ट वीक मिल सकते हैं। गाइज इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है फाइव परसेंटर ने, जो कि एक प्रॉप फर्म है जो फंडिंग प्रोवाइड करती है ट्रेडर्स के लिए जिनके पास फंड नहीं होते हैं। अगर आप बिल्कुल बिगिनर हैं, आप इनका बूट कैंप प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं जो कि लो कॉस्ट से आता है और यहाँ पर थ्री स्टेप में आप इसमें क्वालिफाई कर सकते हैं और फंडिंग ले सकते हैं। या फिर आपके पास मनी नहीं है, स्किल है, पर टू स्टेप प्रोग्राम आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। स्टेक थर्टी नाइन डॉलर से स्टार्ट होता है और आप जैसे अपने लेवल को बढ़ाना चाहते हैं, जैसे एक वन स्टेप प्रोग्राम लेना चाहते हैं हाइपर ग्रोथ, तो आप इस प्रोग्राम को ले सकते हैं। तो अगर आप अकाउंट खोलना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा।
तो सबसे पहला पेयर गाइज हमारा गोल्ड। यहाँ पर हमें लास्ट वीक के फोरकास्ट में ये फोर आवर का चार्ट है और यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि मार्केट एक सपोर्ट लेवल पर यहाँ पर चल रही है। अगर हम इस लेवल को ब्रेक कर देते हैं रिटेस्ट के साथ फिर हम शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर देखें ये ट्रेंड लाइन अगर हम ब्रेक करेंगे इसके बाद आप कोई भी बाई की अपॉर्चुनिटी देखिए और इवन हम हायर तक जा सकते हैं। आप देखिए मार्केट ने इस लाइन को ब्रेक किया, मार्केट इस लेवल को होल्ड करती रही और फिर एकदम से इसमें ब्लास्ट किया और एकदम से फिर अब हम यहाँ पर रिटेस्ट करते हुए नीचे आ रहे हैं। अब नेक्स्ट वीक गोल्ड में हम यहाँ पर क्या देख सकते हैं, तो आपने देखा मार्केट ने जो ऑल टाइम हाई दो तीन हफ्ते पहले बनाया था मार्केट ने उसको भी यहाँ पर ब्रेक किया और मार्केट इवन और फर्दर हाई यहाँ पर गई है। और ये जो सपोर्ट लेवल है मार्केट इस लेवल को यहाँ पर मेंटेन किए हुए है। अगर मार्केट इस लेवल को अभी होल्ड करती है स्टिल हम यहाँ से बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। प्रीवियस हाई तक यहाँ तक का टारगेट आप 2194 तक देख सकते हैं। अगर ये लेवल हम यहाँ पर ब्रेक करते हैं फिर कोई भी रिटेस्ट पर हम शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं 2074 के आसपास। तो अभी दोनों सिनेरियो यहाँ पर पॉसिबल है, हमें यहाँ पर वेट करना होगा मार्केट इस एरिया में यहाँ पर किस तरीके से रिएक्ट करती है। नेक्स्ट पेयर गाइज हमारा यूरो यूएसडी। यहाँ पर आप देखें मैंने लास्ट वीक आपको बताया था कि मार्केट में कुछ भी पुल बैक मिले ऊपर की तरफ हम शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखेंगे, वो भले इस लेवल पर हो सकता है या इवन मार्केट थोड़ा और ऊपर जाए, हम यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे और शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। एग्जैक्टली आप देखें मार्केट ने यहाँ से भी रिजेक्शन दिया, इसके बाद मार्केट पूरा ऊपर गई और फिर दोबारा यहाँ से रिजेक्शन दिया और मार्केट पूरी तरीके से डाउन गई है, एग्जैक्टली जैसा मैंने आपको फोरकास्ट में बताया था। अब नेक्स्ट वीक यूरो यूएसडी में हम क्या देख सकते हैं, तो आप देखें यहाँ पर मार्केट लेवल को ब्रेक कर रही है, पर यहाँ पर हम एक सपोर्ट लेवल के आसपास हैं जहाँ पर देखें मार्केट कई बार यहाँ से रिजेक्ट कर चुकी है। तो यहाँ पर हमें ऑब्जर्व करना होगा मार्केट किस तरीके से रिजेक्ट करती है। अगर शॉर्ट टर्म के लिए हमें बाई की अपॉर्चुनिटी मिले तो 1.084 यहाँ तक का टारगेट आप देख सकते हैं और इस लेवल पर हम अगेन दोबारा ऑब्जर्व करेंगे अगर मार्केट हमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी दे प्रीवियस लो या इवन डाउन। सेकंड सिनेरियो, अगर मार्केट यहाँ से ही डाउन जाती है तो कुछ भी रिटेस्ट मिले आप नीचे डाउन की तरफ देख सकते हैं 1.07633 तक का लेवल, और फिर इस लेवल पर हम ऑब्जर्व करेंगे कैसे मार्केट रिएक्ट करे और अगर हमें यहाँ से बाई की अपॉर्चुनिटी मिलती है। नेक्स्ट पेयर गाइस हमारा जीबीपी यूएसडी। यहाँ पर भी आप देखें कंटिन्यूसली मार्केट डाउन में चल रही थी। यहाँ पर मैंने आपको बोला था कि मार्केट कुछ भी पुल बैक दे आप शॉर्ट की ही अपॉर्चुनिटी देखिएगा। जब तक ये लेवल हमारा है इससे नीचे नीचे हम शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। आप देखिए मार्केट यहाँ से अप गई पूरी तरीके से स्ट्रेंथ के साथ और फिर यहाँ से मार्केट डाउन नीचे की तरफ आ चुकी है। अब जीबीपी नेक्स्ट वीक किस तरीके से बिहेव कर सकता है, तो अभी यहाँ पर देखें तो मार्केट इस सपोर्ट लेवल के आसपास है। यहाँ पर मैं ऑब्जर्व करना चाहूँगा कि मार्केट किस तरीके से बिहेव करती है। अगर हम कंटिन्यूसली डाउन जाते हैं तो हमारे नीचे की सपोर्ट 125 203 के पास है। यहाँ से फिर हम ऑब्जर्व करेंगे अगर हमें बाय की अपॉर्चुनिटी मिलती है। यहाँ से ही अगर मार्केट रिटर्न देती है तो शॉर्ट टर्म के लिए आप बाय देख सकते हैं, टारगेट 126800 या 126935 और इस लेवल पर फिर आप ऑब्जर्व कीजिएगा अगर आपको कोई शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिले प्रीवियस लो या फिर कंटिन्यूसली डाउन नीचे की तरफ।
नेक्स्ट पेयर गाइस हमारा xauusd, यहाँ पर आप देख सकते हैं 18 मार्च मैंने आपको बताया था मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ पुल बैक जाएगी और फिर यहाँ से आप शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखिए या फिर लेवल ब्रेक करें हम डाउन के लिए जाएंगे। आप देखिए मार्केट ने यहाँ पर इस लेवल को ब्रेक किया, रिटेस्ट किया और डाउन गई नीचे और फिर दोबारा से उस लेवल के पास गई और फिर यहाँ से मार्केट डाउन की तरफ गई है। तो नेक्स्ट वीक xauusd में हम क्या देख सकते हैं, तो xauusd अभी आप देखें तो इस सपोर्ट लेवल के पास है, मार्केट होल्ड किए हुए है, ये रिजेक्शन यहाँ से भी हो चुका है। तो यहाँ पर मैं ऑब्जर्व करूँगा अगर मार्केट यहाँ से बाय की अपॉर्चुनिटी दे 65,700 यहाँ तक का टारगेट देखें और फिर इस लेवल पर हम ऑब्जर्व करें, ऑब्जर्व करेंगे अगर मार्केट अप जाती है तो हम बाय के लिए जा सकते हैं, नहीं तो आप डाउन के लिए मूवमेंट देखेंगे। लेवल ब्रेक होता है तो हमारी नीचे की सपोर्ट इंपॉर्टेंट है 64762 यहाँ तक का टारगेट आप देख सकते हैं और फिर इस लेवल पर हम ऑब्जर्व करेंगे अगर हमें बाय की अपॉर्चुनिटी मिले। नेक्स्ट पेयर गाइस हमारा xauusd, xauusd में मैंने आपको बताया था कि मार्केट में इस लेवल सपोर्ट के पास है, अगर यहाँ से ब्रेकआउट होता है तो डाउन के लिए नीचे जाएंगे, नहीं तो अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट हो तो हम बाय के लिए भी जा सकते हैं। आप देखिए मार्केट ने नीचे की तरफ ब्रेक किया, दोबारा से मार्केट रिटेस्ट किया और डाउन, यहाँ पर भी रिटेस्ट दोबारा किया और नीचे की तरफ ही कंटिन्यूसली डाउन चल रही है। एनजेडी पूरी तरीके से वीक चल रहा है, जैसा कि हमने करेंसी स्ट्रेंथ में भी देखा, मार्केट कंटिन्यूसली डाउन नीचे यहाँ पर चलती जा रही है। अगर हम नीचे की सपोर्ट देखें तो point fifty eight seven nine zero के आसपास है। मैं यहाँ से आपको बोलना चाहूँगा कि हम सपोर्ट लेवल के आसपास हैं। अगर कुछ पुल बैक मिलता है इस लेवल पर sixty five zero one five even sixty one hundred के आसपास, जब तक इस लेवल से डाउन है आप शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं डाउन नीचे की तरफ, या इवन यहाँ से भी हम डाउन के लिए जा सकते हैं। शॉर्ट टर्म के लिए आप बाय जा सकते हैं, टारगेट मैक्सिमम मैं कहूँगा कि यहाँ तक का देखें और अगर मार्केट यहाँ से ही कंटिन्यू करे तो हम नीचे की तरफ कंटिन्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट पेयर गाइस हमारा यूएसडी कैड। यूएसडी कैड मैंने बोला था गाइस अगर यहाँ पर आपको कुछ पुल बैक मिलता है आप बाय के लिए जा सकते हैं, टारगेट मैक्सिमम यहाँ तक देखें। आप देखिए मार्केट ने थोड़ा ही पुल बैक दिया और कंटिन्यूसली अप गई, उसके बाद फिर डाउन मूवमेंट, फिर अप, पूरी तरीके से आप देखें मार्केट शेक हो चुकी है क्योंकि एफओएमसी की मीटिंग थी। तो नेक्स्ट वीक यूएसडी कैड में आप क्या देख सकते हैं, तो यूएसडी कैड अगर आप देखें तो मार्केट पूरी तरीके से इस रेंज के अंदर यहाँ पर चल रही है, जो मार्केट इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रही है, क्योंकि यूएसडी के लिए आपने देखा वहाँ पर इंटरेस्ट रेट को सेम रखा और जो नंबर है वो भी काफ़ी पॉजिटिव थे। तो अगर हमें यहाँ पर देखना है, मैं इस लेवल को यहाँ पर ऑब्जर्व करूँगा, अगर मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट देती है तभी हम यहाँ पर बाय की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। और ऊपर की रेसिस्टेंस अभी देखें one three eight two one two के आसपास है, नहीं तो हम यहाँ से शॉर्ट की भी अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अगर मार्केट यहाँ से लेवल ब्रेक करे तो डाउन नीचे की तरफ टारगेट। अभी हम रेंज के अंदर ही हम यहाँ पर ट्रेड करना चाहेंगे अनलेस ये मार्केट इस लेवल को ब्रेक करे। नेक्स्ट पेयर गाइस हमारा यूएसडी जापानीज येन, आप देखें मार्केट में इस लेवल के आसपास है। मैंने बोला था अगर मार्केट यहाँ से डाउन के लिए हम मूवमेंट देख सकते हैं कैसे मार्केट रिएक्ट करती है, पर मार्केट कंटिन्यूसली अप चल रही है, यूएसडी में स्ट्रेंथ रही और इस लेवल तक मैंने बोला था अगर हम जाते हैं तो मार्केट यहाँ पर ऑब्जर्व कीजिएगा, और मार्केट ने इस लेवल को भी ब्रेक किया और कंटिन्यूसली अप की तरफ गए हैं। अब नेक्स्ट वीक जापानीज येन में हम क्या देख सकते हैं, तो क्योंकि जापानीज येन में आपने देखा इंटरेस्ट रेट को वहां पर बढ़ाया है, जो कि करेंसी के लिए स्ट्रेंथ एक पॉजिटिव न्यूज़ है। तो यहाँ पर मैं क्या ऑब्जर्व करना चाहूँगा, क्योंकि हम ऑल टाइम हाई यहाँ पर है, इस रेसिस्टेंस के पास है और मार्केट यहाँ पर अभी रिएक्ट कर रही है, तो अगर यहाँ पर लेवल ब्रेक कर देते हैं, अगर इस लेवल को ब्रेक कर देंगे तो हम डाउन की मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और यही मैं देखना चाहूँगा कि अगर one forty eight nine nine seven का लेवल हम यहाँ पर अचीव कर सकते हैं नहीं, तो ऑब्जर्व कीजिए इस मार्केट को। अभी मार्केट यहाँ पर अप जा रही है, अगर यहाँ पर कुछ और अपॉर्चुनिटी मिलती है शॉर्ट की तो आप शॉर्ट के लिए जा सकते हैं। पहला टारगेट आपका रेंज में ही होना चाहिए, क्योंकि मार्केट यहाँ से भी रिएक्ट कर सकती है और ऊपर की तरफ अभी इसी रेंज के अंदर रह सकती है। और अगर हम इस लेवल को ब्रेक करें तो डाउन के लिए जा सकते हैं। ये लेवल ऊपर की तरफ ब्रेक करती है तभी फिर हम बाय के लिए जाएंगे। नेक्स्ट पेयर गाइस हमारा जीबीपी जापानीज येन। यहाँ पर देखें लास्ट वीक मैंने बताया था कुछ भी पुल बैक मिले बाय कीजिएगा और टारगेट यहाँ तक देखिए मैक्सिमम, इवन मार्केट उससे भी ऊपर यहाँ पर गई है क्योंकि जापानीज येन का इंटरेस्ट रेट का डिसीजन था और कंटिन्यूसली हायर हो गया। और उसके बाद आप देखें मार्केट पूरी तरीके से डाउन नीचे आना यहाँ पर शुरू हुआ है। तो नेक्स्ट वीक आप यहाँ पर क्या देख सकते हैं, कुछ भी यहाँ पर पुल बैक मिलता है अगर 192.07 या इवन और हायर, मैं यहाँ से इसमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखना चाहूँगा और 189.596 यहाँ तक का लेवल देखना चाहूँगा अगर मार्केट हमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देती है। मार्केट यहाँ से ही थोड़ा सा ही पुल बैक दे और यहाँ से भी कंटिन्यूसली नीचे की तरफ जा सकती है 189.596 लेवल। तो अभी शॉर्ट टर्म के लिए अगर आप छोटे लेवल के साथ बाय करना चाहते हैं, पहला टारगेट आपका 191 या इवन मैक्सिमम यहाँ पर देखें और फिर ऑब्जर्व कीजिए अगर हमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिलती है। नेक्स्ट पेयर गाइस हमारा xauusd Swiss franc. USD Swiss franc आप देखें तो मार्केट पूरी तरीके से रेंज में थी। मैंने बोला था अगर ये लेवल ब्रेक हो रिटेस्ट के साथ बाय कीजिएगा। आप देखिए मार्केट ने ब्रेक किया, मार्केट ने रिटेस्ट किया और फिर कंटिन्यूसली अप की तरफ हम यहाँ पर गए हैं। तो नेक्स्ट वीक xauusd स्विस फ्रैंक में आप क्या देख सकते हैं, मार्केट यहाँ पर रेसिस्टेंस लेवल के आसपास है और यहाँ पर दोबारा से रिजेक्ट कर रही है सपोर्ट के आसपास। अगर ये हम सपोर्ट को होल्ड करते हैं तो आप प्रीवियस हाई यहाँ तक का टारगेट या इवन हायर हम यहाँ पर जा सकते हैं। इस लेवल को ब्रेक कर देते हैं तो फिर आप यहाँ पर शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं और टारगेट आप एटी ट्रिपल एट जीरो यहाँ तक के आसपास देख सकते हैं जो हमारी नेक्स्ट सपोर्ट है। नेक्स्ट पेयर गाइस हमारा यूरो जीबीपी। यूरो जीबीपी आप देखें तो मार्केट काफी टाइम से इस लाइन के अंदर यहाँ पर चल रही थी। मैंने आपको बोला था अगर यहाँ पर ब्रेकआउट हो तो कुछ भी रिटेस्ट मिले आप बाय कीजिएगा। आप देखिए मार्केट ने ब्रेकआउट किया, रिटेस्ट किया और फिर कंटिन्यूसली अप यहाँ तक गई है। तो नेक्स्ट वीक यूरो जीबीपी में हम यहाँ पर क्या देख सकते हैं, मार्केट ब्रेकआउट करने के बाद अभी सपोर्ट लेवल के आसपास है। अभी हमें यहाँ पर देखना होगा अगर मार्केट होल्ड करती है तो हम यहाँ से ही कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जा सकते हैं 86210। अभी के लिए आप देखेंगे तो यूरो में कुछ खास स्ट्रेंथ नहीं है पर जीबीपी निगेटिव में है। तो अगर ये लेवल को होल्ड करता है तो डेफिनेटली ये बाई की अपॉर्चुनिटी ऊपर की तरफ हो सकती है। मैं इवन अगर डीप पुल बैक भी आता है, हम इस लेवल पर भी यहाँ पर ऑब्जर्व करना चाहेंगे जब तक मार्केट इस लेवल से अप है कि हमें यहाँ पर कोई बाई की अपॉर्चुनिटी मिले तो हम कंटिन्यूसली अप की तरफ जा सकते हैं। तो गाइस ये मेरा इस हफ्ते का forex market analysis, आप अपनी एनालिसिस कीजिए, उसके बेस पे ही डिसीजन लीजिए। नेक्स्ट वीक का जो हमारा वेबिनार है वो ट्यूसडे का है, 25th आपकी होली है, तो 26 हमारा ट्यूसडे 9:30 पीएम रहेगा, जो आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। और जो भी पेयर आप यहाँ पर एनालाइज करना चाहते हैं हम वहां पर उसको एनालाइज करेंगे और या आपके कोई भी क्वेश्चन हो वहां पर आप पूछ सकते हैं। तो 9:30 पीएम का रहेगा ट्यूसडे। मैं अपने सोशल मीडिया, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर भी वहां पर लिंक पोस्ट कर दूंगा या फिर आपको टिकमिल की तरफ से भी ईमेल आएगी। तो याद रखिएगा इस हफ्ते जो वेबिनार रहेगा वो मंडे नहीं ट्यूसडे रहेगा 9:30 पीएम। तो अगर आपको इससे कुछ हेल्प मिली प्लीज कमेंट कीजिए और मिलते हैं लाइव वेबिनार में।